और यूपी की राजधानी लखनऊ के पीजीआई थाना क्षेत्र में एक महिला का शव मिलने के बाद सनसनी फैल गई है। पुलिस ने जब पड़ताल की तो जानकारी मिली कि शव महिला कांस्टेबल रुचि सिंह का है। इसके बाद पुलिस हरकत में आ गई और पुलिस का यह कहना है कि यह मामला प्रेम प्रसंग का है। Facebook के ज़रिए महिला कांस्टेबल की दोस्ती नायब तहसीलदार से हुई थी और पुलिस इस केस में कड़ियाँ जोड़ते हुए गुत्थी सुलझाने में जुटी है। जानकारी के मुताबिक महिला कांस्टेबल बीते तेरह फरवरी से ड्यूटी पर नहीं पहुँची थी, जिसके बाद महिला सिपाहियों ने जो उसके साथी सिपाही थे संपर्क करने की कोशिश करने लगे, लेकिन रुचि सिंह का फोन लगातार स्विच ऑफ़ आ रहा था। इसके बाद साथियों ने मुकदमा दर्ज करवाया और बता दें कि महिला कांस्टेबल का शव काली माता इलाके में एक नाले से मिला है। इस दौरान लखनऊ के पीजीआई थाने की पुलिस ने सुशांत गोल्फ थाना को ये मामले की सूचना दी और इसके बाद कांस्टेबल रुचि सिंह के साथ काम करने वाले साथी मौके पर पहुँचे तो उन्होंने शव की शनाख्त की और साथ ही साथ पुलिस ने बिजनौर में महिला कांस्टेबल के परिजनों को भी सूचित किया। इस पूरे मामले में आरोपी नायब तहसीलदार को हिरासत में लेकर पुलिस पूछताछ कर रही है। जानकारी के मुताबिक हत्या की आशंका जताई जा रही है। हालाँकि लखनऊ पुलिस का यह कहना है कि वो जल्द ही इस गुत्थी को सुलझाएगी कि आखिर महिला का शव नाले में कैसे मिला।
ये लड़की रुचि योगेंद्र कुमार की लड़की थी। इसका सिलेक्शन पुलिस में 2019 में हुआ था और ये पहले पोस्टिंग थाने में मिली, उसके बाद लखनऊ जो हेड ऑफिस है डीजीपी, उस कार्यालय में सर्विस कर रही थी और इसकी हत्या जो है जघन्य अपराध हुआ है इसकी बच्ची के साथ और पूरा गाँव जो है रोष व्याप्त है और पूरे गाँव और पूरा परिवार ये चाहता है कि जो जिसने ये जघन्य अपराध कराया उसको जो है कड़ी से कड़ी सजा और सजाए मौत मिले उसे, ताकि भविष्य में इस तरह की कोई
बेटियों के साथ ना।
लड़कियों के साथ इस तरह।
इसी के साथ ही उत्तर प्रदेश बुलेटिन में फ़िलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.